नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। जैसे कि हमारे Q3 की सीरीज चल रही है, तो उस सीरीज के अंदर tata metaliks का कल Q3 का Result आया था। Result की मैं अपडेट नहीं दे पाया क्योंकि शाम को साढ़े छः बजे के बाद उसमें पूरी अपडेट आई थी और पूरी करेक्शन पूरा एनालाइज अभी तक हमें को अभी सुबह अपडेट मिला है पूरा का पूरा। तो चलिए tata केमिकल के बारे में, मेटालिक्स के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो tata metaliks के बारे में बात करें तो बेसिकली मैं कंपनी की वेबसाइट पे हूँ, तो कंपनी का काम क्या है, ये डीआई पाइप्स होते हैं, इनका मैन्युफैक्चर कंपनी करती है। टाटा ग्रुप का शेयर है tata tata metaliks, तो डीआई पाइप्स का मैन्युफैक्चर करती है। तो बेसिकली इनका काम क्या है, डीआई पाइप्स, ये आपको दिखाऊं किस तरह के पाइप्स होते हैं। ये देखिए आपको, ये इस तरह के पाइप्स का मैन्युफैक्चर करती है कंपनी। तो इसमें है कंपनी, तो अब आपको समझ आ चुका किस तरह के पाइप बनाती है, ठीक है ना। तो अब चलते हैं इसके अंदर चल क्या रहा है, कैसा Result आया इसका, क्या और तेजी हो गया और गिरावट हो गई, ये भी देखेंगे। चलिए देखते हैं। तो आज ये तीन साढ़े तीन परसेंट गिरावट के साथ ट्रेड कर रहा है इस टाइम पे। ये कंपनी कब से 1990 से, पेरेंट कंपनी कौन है इसका, tata स्टील है, ठीक ठीक है। तो मेटल कंपनी के शेयर है। तो कंपनी का जो ओपन होती है आठ सौ सैंतालीस रुपये पे, हाई मारा आठ सौ छियानवे रुपये का, लो मारा आठ सौ सैंतालीस रुपये का, यानी जहाँ से ओपन हो वहाँ से अब तेजी ही दिखा रहा है शेयर के अंदर। अभी थोड़ी देर में बताऊंगा आपको। तो देखिए आठ सौ सैंतालीस का ओपन, आठ सौ सैंतालीस का लो, 52 हाई है इसका तेरह सौ तिहत्तर रुपये सत्तर पैसे, 52 लो है छः सौ पैंसठ रुपये बीस पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को माइनस में दो परसेंट रिटर्न दिए, वन मंथ के अंदर अभी इतना माइनस में एक परसेंट, सिक्स मंथ के अंदर अट्ठाईस परसेंट रिटर्न दिए माइनस में, और ईयर टू डेट के अंदर बस ने पाँच परसेंट दिए, पाँच परसेंट रिटर्न दिए पॉजिटिव में। मैक्स अभी तक कंपनी ने हमारे को, शेयर ने हमारे को आठ हज़ार आठ सौ बारह परसेंट रिटर्न दिया अभी तक मैक्स। ये देख सकते हैं आठ हज़ार आठ सौ बारह, बहुत अच्छा रिटर्न दे चुकी है कंपनी अभी तक ये शेयर और ये कंपनी। अब चलते हैं इसके Q3 Result की बात करते हैं। तो देखिए इसके Q3 का Result जो अपडेट हुई थी वो कल के दिन आ गई थी, शाम को आई थी, तो मैं अपडेट नहीं दे पाया आप लोगों को, तो उसके लिए सॉरी टाइम पे नहीं दे पाया। तो देखिए इनकी बोर्ड ऑफ मीटिंग हुई थी, तो इनका जो तेरह जनवरी को आया था Result, और Result अनाउंसमेंट कब हुई थी ये देखिए चार, चार बजे हुआ था, साढ़े छः बजे तक पूरा अपडेट आ चुकी थी साढ़े छः बजे तक। तो अब चलते से Q3 के Result के अंदर कैसी अर्निंग रही वो देखते हैं सबसे पहले। तो ये ओपन कर लिया मैंने। तो देखिए इनके revenue, total revenue other income, जो टोटल इनकम हुई है इनकी लैक्स के अंदर आई है, देख सकते हैं आप। तो देखिए इनकी टोटल इनकम जो आई है वो आई है उनसठ हज़ार तीन सौ तीन सौ बारह, उनसठ हज़ार तीन सौ बारह लाख की इनकम आई है। प्रीवियस क्वार्टर में इनकी इनकम थी चौंसठ, चौंसठ हज़ार, चौंसठ हज़ार सात सौ छियानवे और ला, लास्ट ईयर इनकी सेल थी बावन हज़ार आठ सौ तिरासी। तो ईयर ईयर सेल में इजाफा देखने को मिला, क्वार्टर क्वार्टर वाई भी सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है। ये इंडिकेशन हमारे को दिख रहा है अलग ही, देख सकते हैं आप, सेल अलग ही देखने को मिल रही है आपको, ईयर ईयर वाई भी और क्वार्टर क्वार्टर वाई भी रिटर्न अच्छा देखने को मिला। बट इस क्वार्टर क्या हुआ, इनके एक्सपेंस बढ़ गए हैं। तो देखिए चौंसठ हज़ार दो सौ तिरासी इनका एक्सपेंस हुआ है।
ठीक है। और पिछले क्वार्टर में इनके एक्सपेंस था छप्पन हज़ार छः सौ पचानवे और लास्ट ईयर इनका एक्सपेंस था इकतालीस हज़ार नौ सौ सैंतीस। तो एक्सपेंस में बढ़त देखने को मिली है इस क्वार्टर में, तो ईयर ईयर वाइज भी एक्सपेंस में ग्रोथ देखने को मिली है, क्वार्टर क्वार्टर भी ग्रोथ देखने को मिली है। अभी देखिए और क्या है, देखिए सेल तो हमें बहुत अच्छी देखने को मिली, सेल में इजाफा देखने को मिला, ईयर ईयर वाइज बीस परसेंट सेल में इजाफा देखने को, क्वार्टर क्वार्टर वाइज पाँच परसेंट सेल में इजाफा देखने को मिल रहा है। सेल में अच्छा इजाफा है, एक्सपेंस कंपनी का बढ़ा है। तो ऑपरेशन इसका प्रॉफिट आया, जो इसका ऑपरेशन जो प्रॉफिट आया वो आया, ये देख सकते हैं आप। तो नेट प्रॉफिट जो इसको आया, नेट प्रॉफिट इसको आया अल्टीमेटली इसको आया तीन हज़ार पाँच सौ सड़सठ। पिछले पिछले क्वार्टर में जो प्रॉफिट था इसका पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ और लास्ट ईयर ईयर बाद देखेंगे तो सात हज़ार पाँच सौ बारह। तो प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिल रही है, ये इंडिकेशन इस शेयर के अंदर मूवमेंट कम शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है आपको। देखिए प्रॉफिट जो आया था इसको ऑपरेशन प्रॉफिट, तो नेट प्रॉफिट जो इसको आया यानी कि इस इस क्वार्टर में इसको प्रॉफिट आया तीन हज़ार पाँच सौ सड़सठ और ये पिछले क्वार्टर में इसका प्रॉफिट आया था पाँच हज़ार चार सौ तिरसठ और ईयर ईयर में देखेंगे तो सात हज़ार पाँच सौ बारह लाख का इसका प्रॉफिट आया था लास्ट ईयर Result के अंदर। तो देखिए ईयर ईयर कंपैरिजन के अंदर फिफ्टी परसेंट डाउन मिला है तो फोर्टी परसेंट डाउन मिला क्वार्टर क्वार्टर वाइज। तो ऑपरेशन प्रॉफिट में इसका प्रॉफिट जो आया नेट प्रॉफिट उसमें डाउनफॉल देखने को मिला, जिस वजह से इसका ईपीएस भी डाउन हुआ है। ये देख सकते हैं इस बार ईपीएस इनका है एक ग्यारह पॉइंट उनतीस और लास्ट क्वार्टर को ईपीएस था सत्रह पॉइंट तीस और उससे पहले ईयर ईयर वाइज ईपीएस था तेईस पॉइंट इक्यासी। ईपीएस में फिफ्टी परसेंट डाउनफॉल देखने को मिला और प्रॉफिट में, और बाकी सेल में इजाफा देखने को मिला, ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। तो मैंने आपको हमेशा बोला है कि प्रॉफिट पे कंपनी नहीं चलती, उस कंपनी प्रोडक्ट सेल होना चाहिए, कंपनी के प्रोडक्ट की प्रोडक्टिविटी होनी चाहिए। प्रोडक्ट जब प्रोडक्ट जब तक मार्केट में जाएगा जब तक वो रेवेन्यू प्रॉफिट कहाँ से अर्न कर पाएगा। आप देख सकते हैं हर बार कंपनी अच्छे खासे प्रॉफिट दे रही है, क्वार्टर क्वार्टर में प्रॉफिट दे रही है, थोड़ा ऊपर नीचे चलता है, प्रॉफिट में कोई फर्क नहीं पड़ता। कंपनी कुछ न्यू बोरो करेगा, न्यू लायबिलिटी बढ़ेगी, इस वजह से मैं प्रॉफिट कम आया। बाकी तो कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा आप देख सकते हैं। तो आयरन पिग आयरन जो उन्होंने बेचा उससे सेल इनकी हुई, डिग आयरन इन्होंने टोटल डेलोकेट आयरन जो बेचा इन्होंने उससे सेल बढ़ी है। तो देखिए आयरन की इनकी सेल जो है ना वो यानी कि ये देखिए डॉलेट आयरन जो बेचा इन्होंने, डॉलेट पाइप जो बेचे इन्होंने इस बार आयरन के, उसमें सेल देखने को इजाफा देखने को मिला। आप देखिए ये एक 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 इनकम अच्छी जुड़ी इनके पास। देखिए इस सेल में इजाफा मिला तैंतीस हज़ार एक सौ चौरानवे, लास्ट क्वार्टर थी वो चौबीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस, उससे ये रहे थे इक्कीस हज़ार चालीस। तो इसमें रेवेन्यू प्रॉफिट देखने को मिल रहा है। डॉलिकेट डिलकेट आयरन पाइप्स में जो प्रॉफिट देखने को मिला, देखिए और कुछ नहीं है इस सेगमेंट में लाइबिलिटी, इनकी लाइबिलिटी बढ़ी है इस बार, तो लाइबिलिटी के अंदर थोड़ा सा वो है, बाकी और कुछ नहीं है। बाकी Result काफ़ी अच्छा है। देखिए हर बार मैं यही बोलता हूँ किसी भी कंपनी के सेल में ज़्यादा इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, क्योंकि कंपनी जो होती है तो वो अपने जो मैनेजमेंट होता है वो उसको प्रॉफिट ऊपर नीचे चल सकता है, बट उनकी सेल जो बढ़नी चाहिए।
नेक्स्ट ईयर ईयर वाइज जो क्वार्टर आएगा फोर्थ क्वार्टर का, उसमें आपको अच्छी खासी तेजी देखने को मिलेगी tata metaliks के अंदर, क्योंकि कंपनी काफ़ी अच्छी है, फंडामेंटल अच्छा कंपनी है, मैनेजमेंट अच्छा है, कंपनी का जो सेल ग्रोथ है वो ग्रोथ कर रही है एवरी क्वार्टर और ईयर वाइज भी सेल में ग्रोथ देखने को मिल रही है, तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। बाकी प्रॉफिट ऊपर नीचे हो सकता है तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बाकी शेयर अच्छे खासे टेरिटरी के अंदर मूव कर रहा है। तो यही बात होती है, जब भी कोई गिरावट मिले तो अच्छे शेयरों के अंदर हमें बाय करना चाहिए, डिप एंड बाय का हमें हमेशा आना चाहिए। जब भी अच्छे शेयर खराब हो, उसमें कोई गिरावट देखने को मिली, हल्की फुल्की कुछ कमी देखने को मिली, तो उसमें हमें बाय करना चाहिए। आप समझते हैं इसका मार्केट कैप कैसा हो गया आज की डेट में, तो देखिए इसका मार्केट कैप है दो हज़ार आठ सौ बारह करोड़ रुपये का, स्टॉक पी टेन पॉइंट एट का है, स्टॉक आर ओ ई सी इसका पच्चीस पॉइंट टू परसेंट का है, बुक वैल्यू इसकी चार सौ पचपन रुपये की है, R O return of equity return of equity इसके बीस पॉइंट तीन परसेंट की काफ़ी अच्छी है। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक जीरो पॉइंट पैंतालीस परसेंट दिया और फेस वैल्यू इसकी दस रुपये की, ये भी काफ़ी अच्छा है। तो कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है, कंपनी ने ऑलमोस्ट अपना कर्जा कम किया, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर Result अच्छे दे, कंपनी ने रिटर्न ऑफ इक्विटी मेंटेन रखे तेईस पॉइंट अट्ठावन परसेंट, ये भी काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है। अब थोड़ा इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं तो आपको इंडिकेशन और समझ आएंगे। तो देखिए दिसंबर क्वार्टर के अंदर की शेयर होल्डिंग प्रमोटर की सेम रखी गई है साठ पॉइंट तीन, उन्होंने कोई ना घटाई है ना बढ़ाई है, बट एक एफ I S के अंदर इसकी होल्डिंग कम देखने को मिली है, देख सकते हैं आप। पहले लास्ट क्वार्टर में एफ I S की होल्डिंग थी वन पॉइंट ट्वेल्व, तो बढ़ के हुए वन पॉइंट जीरो टू, और डी I S ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है, तो पिछले लास्ट क्वार्टर में इसकी डी I S की होल्डिंग थी दस पॉइंट अड़तालीस, वो बढ़ के हुई दस पॉइंट इक्यावन, ये इंडिकेशन अच्छा देगा। गवर्नमेंट की होल्डिंग इसमें जीरो पॉइंट नाइन्टी सेवन और पब्लिक की होल्डिंग अब हो गई है जीरो पॉइंट सत्ताईस पॉइंट चौंसठ। तो इसमें क्या इंडिकेशन मिला हमारे को, डी I S ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है, डोमेस्टिक इन्वेस्टर ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी, ये भी अच्छा खासा इंडिकेशन है। अब चलते हैं शेयर के अंदर और क्या चल रहा है वो देखते हैं। तो आज के दिन मैंने आपको बता ही दिया, तो अभी मैं nse के साइड पर आ चुका हूँ। तो nse के साइड पे ये देखिए इसके अंदर आज के दिन क्या चल रहा है, ये देखिए अभी तक यानी बारह बजे तक इसमें तैंतीस परसेंट डिली बत्तीस पॉइंट पंद्रह परसेंट डिलीवरी उठा ली उठा ली गया शेयर। आप देखिए ना डिलीवरी उठा ली गई है बत्तीस परसेंट अभी डिलीवरी उठा ली गई है बारह बजे तक ही। शेयर गिरने के बावजूद भी उसमें डिलीवरी उठ रही है, ये भी बहुत अच्छा इंडिकेशन है, डिलीवरी उठा रहा है कोई तो खरीद रहा है इसको, तो ये भी समझने वाली बात होती है। अब चलते से चार्ट के अंदर क्या चला, देखिए ये मैंने इसका वीकली चार्ट ओपन कर रखा है। तो देखिए Result तो काफ़ी अच्छा है, Result में कोई वो कोई घबराने वाली बात नहीं, कंपनी कोई ऐसा कोई माइनस कोई कर्जा कोई वैसा कुछ नहीं है, कंपनी बहुत अच्छा है, प्रॉफिट ऊपर नीचे हो सकता है, बाकी सेल में इजाफा देखना, कंपनी अच्छा फंडामेंटल अच्छा, शेयर के अंदर काफ़ी अच्छे मूवमेंट देखने को मिल रहा है। तो आपको क्या करना है, अगर ऊपर लेवल पर होल्ड रखिए, आने वाले टाइम पे अपना फिफ्टी टू हाई तोड़ेगा आने वाले दो महीने के अंदर, जिस तरह से चार्ट के अंदर टेरिटरी देखने को मिल रही है आपको समझाते हो। देखिए मैंने वीकली चार्ट ओपन करा तो देखिए लास्ट वीक जो था यानी दिसंबर के मंथ से इसमें अच्छी खासी अप बाइंग देखने को मिली, क्योंकि देखिए लास्ट वीक इसमें इन्वर्टेड हैमर कैंडल बनी और अब इसके इस वीक इसमें हैमर कैंडल बनने को तैयार बैठी हुई है। ये देखिए आज के दिन अगर hammer candle inverted hammer candle फिर बना के क्लोज करता है तो तेजी को इंडिकेशन देगा, क्योंकि ये कैंडल हैमर इन्वर्टेड हैमर जो बन रही है पूरी इन्वर्टेड हैमर बन रही है और वॉल्यूम के साथ बन रही है। और ये देखिए इंडिकेशन एमएसीडी पे ब्रेकआउट की तैयारी बैठी हुई है। जैसे स्लाइटली क्लोज करेगा इसको रेड तो वो उसमें और तेज़ी देखने को मिलेगी। इंडिकेशन पूरा दे रहा है R S M S C D पर। आर एस आई हमारा फोर्टी थ्री का वो जा चुका था। देखिए इंडिकेशन पूरा दिख रहा है, तो अभी भी आप इसमें स्टॉप लॉस रखना है तो 840 के स्टॉप लॉस से बाय करके चलेंगे तो पहला टारगेट तो हमारा यहाँ से आएगा नौ सौ साठ रुपये का। यहाँ से पहला टारगेट ईजिली दिख रहा है मेरे को, यहाँ से नौ सौ साठ रुपये पहला टारगेट, और ये एक हज़ार तक के लेवल आपको ईजी दिखा सकता है। नौ सौ साठ दूसरा टारगेट एक हज़ार रुपये का, दो टारगेट दे रहा हूँ आपको, बीस से पच्चीस दिन में एक हज़ार तक के लेवल आपको ईजी दिख जाएंगे इसके अंदर। तो देखिए आप डेली चार्ट पर चलते हैं, इसके अंदर क्या चल रहा है, तो डेली चार्ट पर देखिए ये देखिए गिरा, यानी शेयर में जो Q3 के Result का इंपैक्ट देख रहा हूँ मिला, ये गया नीचे, नीचे कितना गया आज, ये आठ सौ सैंतालीस तक गया। ये देख सकते हैं ये गिरावट के बाद वहीं से इसमें करेक्टिव होके ये वॉल्यूम के देखिए हैवी खासी हैवी बुलिश कैंडल यहाँ बन गई है आज की डेट में। और देखिए ये शेयर अभी आठ सौ नब्बे आठ सौ इक्यानवे के बीच में ही चल रहा है, आठ सौ नौ आठ सौ नब्बे के नीचे नहीं जा रहा है शेयर, ये आप देख सकते हैं आप। तो आठ सौ नब्बे के नीचे नहीं जा रहा है, ये देख सकते हैं हाई कितना है इसका आठ सौ छियानवे, आठ सौ नब्बे के नीचे नहीं जा रहा है ये। तो ये नौ सौ तक के लेवल आपको ईजी दिखा देगा यहाँ से। कल तक में नौ सौ तक के लेवल आपको दिखाता है, साढ़े नौ सौ तक के लेवल तक के लिए आप वैसे बाय करिए, दस से पंद्रह दिन में साढ़े नौ सौ तक के लेवल आपको दिख जाएंगे। चार्ट में कोई इंडिकेशन नहीं दिख रहा है, कोई गिरावट के नहीं, कोई सपोर्ट लेके चल रहा है इस चार्ट, तो आप, आप आठ सौ चालीस के स्टॉप लॉस से बाय कर सकते हैं। एम एस सी डी हमारा अच्छा खासा है, आर एस आई हमारा थोड़ा डाउनफॉल दिखा रहा है भाई फिफ्टी टू में, बट ये दिखा देगा क्योंकि इसमें गैप अप ओपनिंग हुई थी, तो गैप अप ओपनिंग के साथ इसने फिल करा और अच्छी खासी फिलिंग के बाद ये अब ट्रेंडिंग हो चुका है। तो इसमें गिरावट का इंडिकेशन तो है नहीं, अब गिरेगा नहीं शेयर, तो भूल जाइए गिरावट, गिरावट है इसके अंदर। तो यहाँ से नौ सौ और पहला टारगेट अपना यहाँ से नौ सौ का है, दूसरा टारगेट अपना नौ सौ दस का, दूसरा तीसरा टारगेट नौ सौ बीस रुपये का। ये दस दिन के अंदर तीनों टारगेट हिट होंगे, नौ सौ बीस तक के लेवल आपको इजी दिख जाएंगे। अगर आप ऊपर लेवल पे तो इसे होल्ड करिए और नीचे लेवल पे तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो तो अपना प्रॉफिट भी बुक कर सकते हैं। बट अब इस शेयर में गिरावट नहीं होगी, जो Result का इंपैक्ट होना था वो हो चुका है। अब शेयर के अंदर तेजी देखने को मिलेगी क्योंकि शेयर ने अपना दिखाया अपने आप को, क्योंकि अच्छे शेयर थोड़े ही गिरते हैं, बाकी नहीं गिरते हैं। आप इस चीज़ को समझिए, इसमें कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं। Result काफ़ी अच्छा है, Result में प्रॉफिट ऊपर नीचे बाकी कोई बड़ी बात नहीं है, कंपनी अच्छी है, फंडामेंटल अच्छी है। तो आप इस शेयर को अपने पोर्टफोलियो में ऐड ऑन रखिए और फ्रेश बैंक भी आप कर सकते हैं। इन दो टारगेट के, तीन टारगेट के, पहला टारगेट नौ सौ, दूसरा टारगेट नौ सौ दस का, तीसरा टारगेट नौ सौ बीस रुपये का, और साढ़े नौ सौ तक का टारगेट आपको बीस से पच्चीस दिन में आपको इजीली दिख जाएंगे। इन तीन टारगेट बाइक के पैसा होल्ड रखिए। I hope ये वीडियो आपकी यूजफुल है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.